Hi friends, मैं विकास, Befikre.
hi friends, मैं हूं दिव्या और हम हैं Befikre.
और जैसा मैंने बोला था कि अगर मैं अपने Parents का विजिट वीज़ा निकालूंगा तो आपके लिए आएगा पूरा डिटेल वीडियो। तो आज वो दिन आ चुका है और हम लोग प्लान कर रहे हैं कि अपने Parents को बुलाने के लिए, और इसके लिए मैंने पहले से ही ट्रैवल टिकट्स जो है वो बुक करा लिए हैं। तो मैंने जो बुक कराए थे टिकट्स वो कुवैत एयरवेज के कराए थे, और ये जो टिकट है की रसीद है, जब भी आप टिकट बुक कराए तो साथ में पेमेंट की रसीद ले ले, कई बारी वो पूछ लेते हैं। तो इस बारी जो मैंने टिकट बुक कराए है वो बुरान यूनाइटेड ट्रैवल टूरिज्म से करवाए हैं टिकट्स, और ये टिकट्स आ, मैंने जो है वो आ, करवाए थे जून में करवा लिए थे और आने वाले दिसंबर में है, तो मुझे काफ़ी अच्छा रेट मिल गया था। अराउंड 87 केडी का मैंने ये टिकट्स बुक करा लिए थे आने जाने का। और अब आया है दिन, because अब आ, हम लोग आ चुके हैं नवंबर में एंड टाइम है टाइपिंग का। तो अभी हम लोग जा रहे हैं टाइपिंग सेंटर, और uh, अभी सिटी में जो बुरान टाइपिंग सेंटर है मुझे काफ़ी अच्छा लगता है और इसीलिए मैं उनके पास आता हूँ, तो वहाँ चलते हैं। और uh, उसके लिए मैं साथ में अपने लेके आया हूँ अपने Parents का पासपोर्ट्स और अपना पासपोर्ट, अपना सिविल आईडी, और अपने ऑफिस से मैंने एचआर को बोल के अपना वर्क परमिट निकाल दिया है जिसपे हमारी सैलरी मेंशन की जाती है, तो वो भी आपको कैरी करके लाना है।
पासपोर्ट
अब चलते हैं और उनसे बोलते हैं कि हमारा रिलेशनशिप सर्टिफिकेट और हमारा वीजा की एप्लीकेशन तैयार करें और बताते हैं कि उस पर कितना पैसा लगने वाला है।
और क्या क्या कुछ नए डॉक्यूमेंट चेंजेस हुए हैं या कुछ ऐड करने हैं डॉक्यूमेंट, तो वो एक बार उनसे भी डिटेल ले लेते हैं, तो रोज का काम है।
यस यस और एक चीज मुझे और पता लगी है कि रिलेशनशिप सर्टिफिकेट हम लोग इंडियन एम्बेसी में जाके भी बना सकते हैं और बीएस में भी जाके बना सकते हैं।
बीएसएनएल में भी हाँ।
तो इस बारी कोशिश रहेगी कि मुझे ऑफिस से निकलने का टाइम नहीं मिलेगा तो मैं बीएसएल की सर्विस शाम वाली यूज करके देखना चाहूंगा कि वो कैसी है और कितनी इफेक्टिव है। तो चलते हैं अभी बुरान टेक और टाइपिंग करा।
तो पीछे मेरे बुरान टेक है और मैंने जो बुरान टेक से टाइपिंग करा ली है, और टाइपिंग कराने के बाद चलते हैं और आपको बताते हैं कि कितना खर्चा आया है ना दिव्या जी। तो अब बताते हैं, because मैंने यहाँ पर दो लाइक एप्लीकेशन अप्लाई करी है, एक अपने पापा के लिए, एक अपनी मम्मी के लिए, ठीक है ना। और रिलेशनशिप सर्टिफिकेट बनवाया यहाँ से, और इन्होंने मेरे सारे डॉक्यूमेंट्स के four and half K D charge की है, जिसमें वीज़ा की दो एप्लीकेशन है और एक रिलेशनशिप सर्टिफिकेट है। सो अब ये वाला काम तो हो गया, four and half K D मैंने दे दिए। नेक्स्ट मेरा बचता है, मुझे अभी रिलेशनशिप सर्टिफिकेट लेके जाना है। एम्बेसी इस बारी नहीं जा रहा, इस बारी बीएसएल जाके वहां पर हम लोग करने वाले। अरे और ये कौन मिले देखिए, इसे पहचाना, ये बदमाश गुंडा। <laughs> भाई तुम्हें लोग बहुत ढूंढ रहे हैं, तुम्हें मैसेज करते हैं, तुम लोग मिलते नहीं हो यार, रिप्लाई नहीं करते।
मैं गायब गायब हो गया हूँ एकदम पूरा ही।
तो आज हम लोग जा रहे हैं बी एल एस के ऑफिस। यस, तो ये है पार्किंग, यहाँ पर मैंने अपनी गाड़ी पार्क कर दी है और पार्क करने के बाद ये देखिए, तो आप आराम से पार्क कर सकते हैं गाड़ी, बिकॉज आसपास पार्किंग मिलना थोड़ी सी मुश्किल हो जाती है, तो मैंने यहाँ पार्क कर दी है। यू कैन सी ये कोई टावर है और यहाँ पर आप आसानी से आ सकते हैं, काफ़ी सारे रेस्टोरेंट्स हैं और यहाँ पे सीजर्स का रेस्टोरेंट है, तो उसके ऑपोजिट में ही आपको कार पार्किंग मिल जाएगी। और इस कार पार्किंग से वॉकिंग डिस्टेंस पे ही है, तो जस्ट वॉक करके विद इन टू मिनट्स मैं पहुँच जाऊँगा बी एल एस के ऑफिस। और डॉक्यूमेंट्स मैंने जैसे आपको बताया था टाइपिंग सेंटर से करा दिए थे टाइपिंग, वही सारे डॉक्यूमेंट्स मैं लेके आया हूँ। और ये जो ऑफिस है ये सेवन डेज खुलता है, सुबह भी शाम भी, तो आप सुबह या शाम किसी टाइम पे भी जो आपको अच्छा लगे उस टाइम पे आप आ सकते हैं।
So this is the building जो मुझे दिख रही है आपको, ये देखिए ये बिल्डिंग है जहाँ पर सीजर्स ट्रैवल का भी ऑफिस है और इंडिगो का भी ऑफिस है। ये बिल्डिंग की जो लैंडमार्क है, तो ये देखिए इंडिगो का भी ऑफिस आपको लग रहा होगा, इंडिगो लिखा हुआ है, ठीक है, और सीजर्स ट्रैवल्स का भी ऑफिस है। तो ये वाली बिल्डिंग है, यस, तो इस बिल्डिंग के अंदर हमें जाना है। तो यहाँ से एंट्री है इसकी, आप देख सकते हैं, यहाँ से आपको एंट्री करनी पड़ेगी टावर की।
सो let's go.
ये है टावर का नाम।
So this is the token जो मुझे यहाँ पे मिला था, तो मेरा नंबर ये है, अभी मैं वेट कर रहा हूँ।
फाइनली मैंने डॉक्यूमेंट सबमिट करा दिए और मैं यहाँ पर आया था because it's Saturday around five thirty और अभी हुए सेवन ओ क्लॉक, तो just now just seven o'clock मैं फ्री हुआ हूँ। तो देख लीजिए कितना टाइम लगा, काफ़ी भीड़ थी, उसकी वजह से मेरे को काफ़ी देर तक वेट करना पड़ा। और अब देखते हैं, मुझे इन्होंने स्लिप दे दी है और इन्होंने मेरे से एट के डी लिए for having a relationship certificate, तो एट के डी इन्होंने ले लिए हैं और मैंने जो पेमेंट की वो कैनेडा से पेमेंट की और साथ में इन्होंने रिसिप्ट दी है, वो रिसिप्ट को मुझे अपने साथ लेके आना है। आ, दो दिन के अंदर इन्होंने बोला है मेरा डॉक्यूमेंट तैयार हो जाएगा and I will get a S M S, और वो जब एस एम एस मुझे मिल जाती है तो जब मुझे आना है अपने डॉक्यूमेंट को कलेक्ट करने के लिए, और डॉक्यूमेंट को कलेक्ट करने के बाद आ, मेरे को मिनिस्ट्री की स्टैम्प लगेगी फाइव के डी की, वो मुझे खुद करानी होगी। तो जब मैं वहाँ पे जाऊँगा वो स्टैम्प कराने के लिए, उस टाइम मैं वो वीडियो बना के आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके से हम करने वाले हैं। तो चलिए वो किसी दिन और करेंगे, अभी देखते हैं जैसे ही जब मैसेज आएगा और जब कलेक्ट करने आऊँगा तो कलेक्ट करने का क्या एक्सपीरियंस है वो बताता हूँ। बट बहुत भीड़ थी, बहुत केओस था, समझ नहीं आ रहा था कि क्या होने वाला है and the service is not at per the park, और काफ़ी लोग वेट कर रहे थे,
प्रयास था, मतलब तीन घंटे लग गए भाईजान, और तीन घंटे कैसे निकाले मैंने मुझे पता है, बैठे बैठे हालत ख़राब हो रही थी, but finally we did it और हमने डॉक्यूमेंट उन्हें दे दिया। और अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, जिस दिन हम डॉक्यूमेंट कलेक्ट करने जाएंगे।
हाय दोस्तों।
और आज हम लोग जा रहे हैं अपना जो रिलेशनशिप सर्टिफिकेट है उसे कलेक्ट करने के लिए। मेरे पास एसएमएस आ गया था, मैंने जैसे बताया कि सैटरडे को मैंने वहाँ पर दिया था और मुझे संडे को इवनिंग में, लेट इवनिंग में मेरे पास मैसेज आ गया था। सो टुडे इज़ मंडे, तो मैं मंडे को कलेक्ट करने जा रहा हूँ ऑफिस के बाद, बिकॉज ये शाम को चार बजे से आठ बजे वाला ऑफिस जो खुलता है, तो मैं अपनी साथ में अपनी रसीद लेके जा रहा हूँ, जिसे दिखा के मुझे मेरा रिलेशनशिप सर्टिफिकेट मिल जाएगा। तो चलते हैं अंदर और देखते हैं कितना टाइम लगता है। ये ऑफिस पहुंच गया हूँ, देखते हैं। तो डॉक्यूमेंट बड़ा आसानी से मिल गया। जस्ट मैं रिसेप्शन में पहुंचा, मैंने रिसिप्ट दिखाई, रिसिप्ट दिखाने के बाद जस्ट मुझे काउंटर फोर पे जाना पड़ा और विद इन टू मिनट्स उन्होंने सर्च करके मेरा रिलेशनशिप सर्टिफिकेट दे दिया है। अब मेरे पास आ गया है and I am going toward the next step. ये मेरे पीछे है, देखिए यहाँ पर है, थर्ड फ्लोर पे आई है। इस बिल्डिंग के थर्ड फ्लोर पे आपको आना है। टाइमिंग्स यहाँ पे लिखे हुए देखिए, तो आपको यहाँ पता लग ही जाएगा ज़्यादा टाइमिंग्स से आप आ सकते हैं। तो दोस्तों एक काम तो हो गया, सर्टिफिकेट मिल गया, रिलेशन सर्टिफिकेट, और मैंने एक ही रिलेशनशिप सर्टिफिकेट पे अपने मम्मी डैडी दोनों के लिए बना दिया है। एंड अभी हमें जाना है मिनिस्ट्री का स्टैंप लगवाने के लिए और उसमें लगने वाले हैं फाइव के डी। और यहाँ पर जो यहाँ का टी टावर है, टीवी टावर, वहाँ पर जाना पड़ेगा और वहाँ जाके ये स्टैंप लगानी पड़ेगी। तो अभी ये जो प्लेस है ये वॉकिंग डिस्टेंस पर है, जस्ट मुझे यहाँ से रोड क्रॉस करना है और उसके वहाँ पर पहुँच जाऊँगा। तो अब मैं चल पड़ा हूँ और बताता हूँ किस तरीके से स्टैंप वहाँ पर लगने वाली है और क्या होने वाला है। जहाँ पर मैं जाना है वॉक करके बस अभी जा ही रहा हूँ यहाँ पर। सो, मुझे लगता है टाइम खुल ही गया होगा। आई थिंक ये फोर ओ क्लॉक से खुल जाता है एंड ये अराउंड सेवन ओ क्लॉक तक खुला रहेगा ये वाला ऑफिस। तो चलते हैं यहाँ पर और अपना काम कराते हैं बिकॉज अब खुल गया है ये। सो लेट्स टावर के बगल में जो बिल्डिंग है ना, इसमें जाना है और जस्ट रोड क्रॉस करते हैं और फिर पहुंचते हैं।
जाना ये टावर
सो एग्जैक्टली टावर में नहीं, टावर के बगल की बिल्डिंग, उसमें जाना है हमें। हम आ चुके हैं लिबरेशन टावर के पास और इसकी भी मेरी वीडियो है, मैंने बनाई है, जिस पे जिस टाइम पे मैं इसके ऊपर गया था और ऊपर का सारा व्यू देखा था मैंने। बट फिलहाल मुझे लगता है ये अभी क्लोज है और पब्लिक के लिए नहीं खुला, पर उस टाइम पे खुला था जब हमने इसकी वीडियो बनाई थी। और अभी हम लोग जा रहे हैं उनके ऑफिस, लेट्स सी कैसा होता है।
तो हाय दोस्तों,
स्टैंप लग चुकी है। प्रोसीजर ये था कि बस इस बिल्डिंग के अंदर जाना था और बिल्डिंग के अंदर जाने के बाद ये पीछे दिख रही होगी ये बिल्डिंग थी, तो इसके अंदर जाना था। इसके अंदर जाने के बाद आपको जाना है सेकंड फ्लोर पे। आप सेकंड फ्लोर पे जाएंगे, वहां पर आपको एक रूम दिखेगा मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर का। आप उसके अंदर जाएंगे, वहां पर आपको फाइव के डी की स्टैंप लगानी पड़ेगी। उसके बाद स्टैंप लगाने के बाद वो साइन करके आपको दे देंगे। लगभग मुझे आधा घंटा लगा बिकॉज लाइन थी, लाइन में लग के स्टैंप लेने तक के, तो हाफ एन आवर में मेरा काम हो गया। अब जो आपके पास रिलेशनशिप सर्टिफिकेट मिल चुका है ब्राउन पेपर पे जिस पे स्टैंप लग चुकी है, उसकी आप फोटोकॉपी कर लीजिए और जो आपकी एप्लीकेशन थी उस पर लगा दीजिए। अभी जैसे मेरे मम्मी पापा का दोनों के डॉक्यूमेंट्स थे, ठीक है ना, तो मुझे क्या करना है कि उसकी फोटोकॉपी ले लेनी है, तो दोनों की फोटोकॉपी पे दो उसकी फोटोकॉपी ले लेनी है और दोनों की एप्लीकेशन पे एक एक फोटोकॉपी लगा देनी है, तो मेरी एप्लीकेशन पूरी हो जाएगी। अब देखता हूँ जब मुझे टाइम लगता है उस टाइम पे मैं जाऊँगा वीज़ा ऑफिस में, मिशरिफ में, और देखते हैं कि वहाँ का एक्सपीरियंस कैसा होता है। तो वीडियो में बने रहे, पूरा डिटेल में आपको बताया जाएगा। यहाँ पर हमने फाइव के डी दिए, सो आखिरी में मैं टोटल करके बता दूंगा कि कितना खर्चा आया और क्या क्या करना पड़ता है। सो, दोस्तों, आज सुबह मैं गया था वीज़ा ऑफिस अपने मम्मी डैडी का वीज़ा निकालने के लिए, क्योंकि जिस तरीके से आपको पता ही है कि डॉक्यूमेंट तैयार हो चुके थे। तो आज सुबह मैं गया था, तो लगभग मैं सिक्स थर्टी टू सेवन के बीच में वीज़ा ऑफिस पहुंच गया था। मैंने कोई प्रायर अपॉइंटमेंट नहीं ले रखी थी और आ, इस टाइम पे पहुंचने पे मुझे कोई अपॉइंटमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ी और मैं सीधे, बिकॉज विजिट वीज़ा के लिए आपको जाना पड़ता है फर्स्ट फ्लोर पे, तो डायरेक्टली मैं सीधे फर्स्ट फ्लोर पे चला गया और फर्स्ट फ्लोर पे जाके वहाँ पर विजिट वीज़ा का ऑफिस है, तो उधर बैठ गया था। अराउंड सेवन टेन पे वीज़ा ऑफिसर इंचार्ज आ गए थे। उन्होंने मेरे पेपर चेक किए। चेक करते टाइम उन्होंने मुझसे बोला कि उन्हें ओरिजिनल रिलेशनशिप सर्टिफिकेट देखना है और मेरे फ़्लाइट टिकट्स देखने Parents के। वो चीज़ मैंने बता दी और दिखाने के बाद उन्हें सारों सब कुछ चेक किया गया। चेक करने के बाद उन्होंने फिर उस पर स्टैंप लगाया, स्टैंप लगा लोगों के लाइक, और फिर उन्होंने एक रसीद दे दी और बोला कि कल आना, ठीक है। तो फिर उस रसीद को लेके मैं चला गया, तो लगभग मेरे मैं एक घंटे के अंदर फ्री हो गया था। नेक्स्ट डे पे फिर मैं गया मॉर्निंग में वो रसीद लेके, जहाँ पर बेसिकली मुझे वीज़ा कलेक्शन का होता है, तो वही फर्स्ट फ्लोर पे ही है, वहीं पे वीज़ा डिस्ट्रीब्यूशन का काउंटर है। तो आप वहाँ पर अगर चले जाते हैं तो वहाँ पर जाने के बाद जब आपका नंबर आएगा वहाँ पे दिखाइए कूपन को, वो कूपन से आपका वीज़ा निकाला जाएगा और वो उसी टाइम प्रिंट करेंगे। प्रिंट करने के बाद आपको थ्री के डी का स्टैम्प पे करना पड़ेगा। वो आप केनेट से पे कर सकते हैं थ्री के डी थ्री के डी का वो पीछे वीज़ा के स्टैम्प लगा देंगे। स्टैम्प लगाने के बाद उस पर एक ठप्पा मारेंगे, ठप्पा मारने के बाद वो आपको दे देंगे एंड आपका वीज़ा तैयार हो जाएगा। तो इस तरीके का अच्छा एक्सपीरियंस था। आ, मुझे दो दिन जाना पड़ा, पहले दिन वीज़ा सबमिट करने के लिए, दूसरे दिन वीज़ा लेने के लिए। एंड uh, मैं मिशरिफ मिशरिफ में जो वीज़ा ऑफिस है वहाँ पर गया था अपना वीज़ा निकालने के लिए। तो इस वीडियो में मैंने पूरी कोशिश की कि जितना भी डिटेल में मैं आपके लिए सब कुछ बना पाऊँ, मैंने बनाया है। और अभी ये वीडियो ख़त्म नहीं हुई है, इस वीडियो का पार्ट टू भी आएगा जिसके अंदर हम लोग बात करेंगे कि अब वीज़ा तो निकल गया है, अब वीज़ा भेजना कैसे है इंडिया। इसमें भी दो ऑप्शन होते हैं, उन ऑप्शंस के बारे में बात किया जाएगा। और एयरपोर्ट पे क्या फैसिलिटीज होती है अगर आपके Parents, मम्मी पापा या बच्चे या भाई बहन या आपके सास ससुर आ रहे हैं तो एयरपोर्ट पे पहली बार उनको काफ़ी you know मुश्किल का सामना कर पा सकता है। तो उसको ओवरकम करने के लिए एयरपोर्ट पे भी कुछ फैसिलिटीज़ है, वो फैसिलिटीज़ मैं कोशिश करूंगा लेने के लिए और क्या खर्चा आएगा वो मैं अपनी सेकंड वीडियो में बताऊंगा। और अगर कोई क्वेश्चन है तो डेफिनेटली इस वीडियो पे आप बता सकते हैं, तो वो क्वेश्चन का सही से आपको जवाब दिया जाएगा। और साथ ही साथ अगर ये वीडियो लाइक नहीं करी है तो लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर दे। चलिए इस वीडियो को यहीं पे खत्म करते हैं, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में। बाय।